आप सभी लोगों ने कुछ समय से देखा होगा कि जो दक्षिण भारत की तुलु भाषा है, इसे राजभाषा या फिर आप कह सकते हैं कि संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किए जाने की मांग उठ रही है। और आपने देखा है कि न्यूज़ पेपरों में काफ़ी छाई हुई है और आपने ट्विटर पर भी देखा होगा कि ट्रेंड कर रहा था, समझ रहे हैं आप लोग। और आप लोगों से कई बार बोल भी चुका हूँ कि आप लोग कम से कम इस तरह के टॉपिक अच्छे से कवर कर लिया करिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हमेशा पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप वो लोग स्टेट PCS देख लीजिए, सिविल सर्विस देख लीजिए, या फिर आप लोग वनडे एग्जाम में डायरेक्ट ऑनलाइनर में क्वेश्चंस बन जाता है। और इसके लिए आप एक नॉर्मल सी बात कर सकते हैं कि कम से कम आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा। इससे क्या रहता है कि एक अंदाजा हो जाता है किस टॉपिक से बार बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, समझ रहे हैं कौन सा टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए, आप लोग अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो आप संगठनों से क्वेश्चंस आपके हमेशा पूछे जाते हैं। मौलिक अधिकार आप लोग देख लीजिए, जो आपका संविधान का भाग तीन है, जो आपके मौलिक अधिकार दिए गए हैं, इससे भी आप देखते हैं हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आठवीं अनुसूची से भी आप देखेंगे कि हमेशा क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। तो इसमें हम लोग एक तुलु भाषा के बारे में सामान्य जानकारी देख लेते हैं और आठवीं अनुसूची के बारे में जहां से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं उसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और आठवीं अनुसूची में जोड़ने से क्या फायदा होगा, क्या लाभ मिलता है, इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और अभी तक क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं उसे भी हम लोग देख लेंगे। ठीक है, अगर हम लोग तुलु भाषा के बारे में बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि एक द्रविड़ भाषा है जिसे बोलने समझने वाले लोग मुख्यतः आप कर्नाटक के दो तटीय जिलों और केरल के कासरागोड जिले में रहते हैं। एक बार आप लोग मैप्स में देख लीजिए, देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें देखेंगे आप लोग कि एशिया में आपको ये हमारा प्यारा भारत देखने को मिलेगा। अगर हम पड़ोसियों की बात करें तो यहाँ आपको नीचे श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, ये नेपाल हो गया। ऊपर आप देखेंगे चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान देखने को मिलेगा। केरल की अगर हम लोग बात करें, केरल और कर्नाटक, तो आप लोगों को ये केरल देखने को मिलेगा और ये देखने को मिलेगा कर्नाटक। इन दोनों राज्यों की बात की जा रही है। केरल के कासरागोड जिले को सप्तभाषा संगम भूमि के नाम से भी जाना जाता है। तुलु इन सात भाषाओं में से एक है। इस तरह का भी क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में बन जाए कि सप्तभाषा संगम भूमि किस जिले को माना जाता है? तो केरल का कासरागोड जिला है, ठीक है। 2011 में आप देखते हैं कि 10 साल बाद हर साल 10 साल में एक बार आपकी जनगणना होती है, तो अभी आपकी 2021 के आंकड़े नहीं आए हुए हैं। तो 2011 की जनगणना के अनुसार अगर हम लोग देखें तो तुलु तुलु भाषी तुलु भाषा बोलने वाले स्थानीय लोगों की संख्या कितनी है? लगभग अट्ठारह लाख छियालीस हजार चार सौ सत्ताईस लोग इस भाषा को बोलते हैं, ठीक है। और वर्तमान में आप देखेंगे भारत में तुलु भाषी लोगों की संख्या संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल मणिपुरी और संस्कृत भाषी लोगों से भी अधिक देखने को मिलेगी। इसीलिए मांग भी उठ रही है कि आप कहिए कि जो कम बोलने वाले हैं अगर उन्हें भी उस भाषा को भी आपका आठवीं अनुसूची में शामिल किया जा सकता है तो इस भाषा को क्यों नहीं किया जा सकता है, ठीक है। और तुलु तुलु भाषा वर्तमान में दक्षिण भारत की तुलुनाडु क्षेत्र तक ही सीमित देखने को मिलेगी। ये आप देख भी सकते हैं भाषा को। तुलुनाडु के बारे में अगर हम बात करें तो दक्षिण भारत के केरल और कर्नाटक राज्यों के तुलु बहुल क्षेत्र को तुलुनाडु नाम से जाना जाता है। और कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ और उडुपी जिले और केरल में आप देखेंगे कासरागोड जिले को का पर्यासोनी या फिर चंद्रगिरी नदी तक का उत्तरी भाग इस क्षेत्र के अंतर्गत आता है। मंगलूर, उडुपी और कासरागोड शहर तुलु सभ्यता के प्रमुख केंद्र हैं। हड़प्पा सभ्यता भी आप लोग पढ़ा होगा। अंग्रेजी भाषाविद रॉबर्ट क्लेडवेल, इनका समय रहता है 1814 से 1891 तक रहते हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक में a comparative grammar of the Dravidian और south Indian family of languages में तुलु भाषा को द्रविड़ भाषा परिवार की सबसे विकसित भाषा बताया है। तो ये द्रविड़ भाषा से निकली हुई है, ठीक है, उसी से संबंध रखती है। अब बात आती है आठवीं अनुसूची के बारे में, तो इसके बारे में आप लोगों को याद रखना चाहिए। संविधान की आठवीं अनुसूची में संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त 22 प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख किया गया है। ये कब की बात हो रही है? करंट की। लेकिन अगर हम लोग इस सूची के मूल सूची की बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि शुरू में 14 भाषाओं को स्थान दिया गया था। आप लोगों को एक और जानकारी दे दूं, आप सभी जानते हैं कि तीन डेट आपके सामने हमेशा आती रहती हैं, एक 15 अगस्त, एक आप देखते हैं कि 26 जनवरी और 26 नवंबर। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि 15 अगस्त को हमें आज़ादी मिली, समझ रहे हैं, स्वतंत्रता दिवस इसीलिए मनाते हैं। 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के कुछ प्रावधान लागू हुए, तो इसे आप लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। और फिर आप देखते हैं कि 26 जनवरी 1950 को संविधान पूरी तरह से लागू होता है, तो इसलिए आप लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो उस समय आप कह सकते हैं कि जब वो संविधान बना उस समय आपकी 14 भाषाओं को स्थान मिला था। लेकिन आप देखेंगे कि आगे चल के 8 अन्य भाषाओं को भी बाद में जोड़ा गया है।
ये कौन कौन सी भाषाएं थी उन्हें आप लोग देख लीजिए। तो आप देखेंगे सिंधी भाषा को वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में जो संविधान का आपका इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा किसे जोड़ा गया था? सिंधी भाषा को। कई बार इस तरह के भी क्वेश्चंस आ जाते हैं कि सिंधी भाषा को कब जोड़ा गया था, किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। तो याद रखिए इक्कीसवां संविधान संशोधन था। फिर एक आपका इकहत्तरवां संविधान संशोधन होता है उन्नीस सौ बानवे में। इसमें आप देखेंगे कोंकणी हो गया, मणिपुरी हो गया और नेपाली हो गया, इन तीन भाषाओं को जोड़ा जाता है। फिर आप देखेंगे कुछ समय के बाद आप बानवेवा संविधान संशोधन होता है, ये कब होता है? सन दो हज़ार तीन में। इसमें आप देखेंगे चार भाषाओं को जोड़ा गया था, बोडो हो, डोंगरी, डोगरी, मैथिली और संथाली। इस तरह से अभी आप देखेंगे बाईस भाषाएं आपको देखने को मिलेंगी। एक बार बता देता हूं, बाईसों को बता देता हूं कौन कौन सी है। तो इसमें आप असमिया, बंगला, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, ये आपको बाईस भाषाएं देखने को मिलेंगी। कई बार आपके क्या होता है कि प्रीलिम्स में क्वेश्चंस बन जाते हैं, आपको चार भाषाओं के नाम दे देंगे और इनमें से बोलेगा कि कौन सी भाषा आपकी संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना होगा। कई बोलियां दे देता है, तो इन बाईस के बारे में कम से कम मालूम तो होना चाहिए, ठीक है। और इन संविधान संशोधन को भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है कि आखिर आठवीं अनुसूची में जोड़ने के लाभ क्या हैं, फायदे क्या हैं। अगर मांग उठ रही है तो कुछ फायदा तो होगा, इस मांग का कुछ उद्देश्य तो होगा। तो आप देखेंगे कि आठवीं अनुसूची में जुड़ने से तुलु भाषा को साहित्य अकादमी से पहचान प्राप्त होगी। समझ रहे हैं आप लोग, एक तरह से उसे मंच मिलेगा। तुलु साहित्य का अन्य प्रमाणित भारतीय भाषाओं में अनुवाद होगा। फिर आप देखेंगे जनप्रतिनिधि संसद या विधानसभाओं में तुलु भाषा का आधिकारिक रूप से प्रयोग कर सकेंगे। और फिर आप देखेंगे छात्र परीक्षाओं जैसे सिविल सेवा परीक्षा आदि में तुलु भाषा का चुनाव भी कर सकेंगे। तो ये फायदे हैं आपकी आठवीं अनुसूची में शामिल होने के, ठीक है। भाषाओं से भेदभाव भेदभाव हुआ का आरोप भी लगता रहता है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए, क्योंकि कम भाषा कम बोलने वाले हैं किसी भाषा को, उसे आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। कई भाषाएं ऐसी हैं कि अधिक लोग बोलने वाले हैं फिर भी आठवीं अनुसूची में उन्हें स्थान नहीं मिला है। तो इस तरह का भेदभाव की बात भी चलती रहती है।
तो कई समुदाय द्वारा सरकार पर अपनी भाषा की अनदेखी करने का आरोप लगाया जाता रहा है। आप देखेंगे 2011 की जनगणना के अनुसार आठवीं अनुसूची में शामिल संस्कृत भाषा बोलने वाले लोगों की संख्या मात्र चौबीस हजार आठ सौ इक्कीस है। वहीं आप देखेंगे मणि मणिपुरी भाषा बोलने वालों की संख्या सत्रह लाख इकसठ हजार उन्यासी है। समझ रहे हैं आप लोग? और जबकि इसी जनगणना में आप देखेंगे कई अन्य भाषाओं को बोलने वालों लोगों की संख्या अधिक देखने को मिलेगी। इनमें आप देख सकते हैं कि भीली अथवा भिलोडी, इसे बोलने वालों की संख्या आप देखेंगे एक करोड़ चार लाख तेरह हजार छह सौ सैंतीस देखने को मिलेगी। फिर भी इसे आठवीं अनुसूची में स्थान नहीं मिल पाया है। वहीं आप लोग गोंडी भाषा की बात करें तो इसमें गोंड भाषा भी बोलते हैं, गोंड भाषा, तो ये आपको देखने को मिलेगी अट्ठारह लाख साठ हजार दो सौ छत्तीस लोग इस भाषा को बोलते हैं, फिर भी इसे आठवीं अनुसूची में स्थान नहीं मिल पाया। वहीं अगर हम लोग गारो भाषा की बात करें तो इसमें आप लोग देखेंगे ग्यारह लाख पैंतालीस हजार तीन सौ तेईस के आसपास लोगों की बोलने वाले लोगों की संख्या है। वहीं हो भाषा की बात करें तो इसमें चौदह लाख इक्कीस हजार चार सौ अठारह के आसपास देखने को मिलेगी। और खंदेसी भाषा की बात करें तो आप देखेंगे अट्ठारह अठारह लाख साठ हजार दो सौ छत्तीस देखने को मिलेगी। वहीं खासी की बात करें तो आप देखेंगे चौदह लाख इकतीस हजार तीन सौ चवालीस लोग देखने को मिलेंगे। ये सभी आंकड़े आप देखेंगे 2011 की जनगणना के आधार पर बताए जा रहे हैं, तो इनको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और क्षेत्रीय भाषाओं के संरक्षण की बात करें तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि संविधान में एक अनुच्छेद में इनकी बात की गई है, इन्हें संरक्षण देने की बात की गई है। वो संविधान का अनुच्छेद है आपका उनतीस मौलिक अधिकारों में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण के लिए प्रावधान का उल्लेख किया गया है और इस अनुच्छेद के अनुसार भारत के किसी क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों को अलग भाषा, लिपि और सभ्यता अपनाने तथा उसकी रक्षा करने का अधिकार देती है, ठीक है। और वैश्विक स्तर पर अगर हम लोग बात करें कि इसमें क्या प्रयास हैं, तो आप लोगों ने 2018 में चीन के चांगसा शहर में जो संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसे आप लोग यूनेस्को कहते हैं, क्या कहते हैं? यूनेस्को। यूनेस्को के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूं आपको। इसका हेडक्वार्टर आपको पेरिस फ्रांस में देखने को मिलेगा। अगर इस इसकी स्थापना की बात करें तो 16 नवंबर 1945 को देखने को मिलेगी, ठीक है, इसकी स्थापना।
देखिए, संगठनों से आपके क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग संगठनों को जरूर कवर कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कि इस समय यू, यूलो घोषणा ने अल्पसंख्यक भाषाओं के संरक्षण को नई ऊर्जा प्रदान की और इस घोषणा में समाज के समायोजित तथा बहुमुखी विकास में भाषाई विविधता के योगदान को रेखांकित किया गया है और साथ ही जनजातीय और अल्पसंख्यक समूहों की सहभागिता सुनिश्चित करने एवं उनकी भाषा व सभ्यता के संरक्षण तथा विकास की आवश्यकता पर भी बल दिया गया है। तो ये कहानी है आपकी तुलु भाषा की और आठवीं अनुसूची की। इसके बारे में इतने ही पॉइंट आप लोग याद रखिए। हो सकता है अगर क्वेश्चंस पूछे जाएं तुलु भाषा से तो इतने में आपके कवर भी हो जाएंगे। लेकिन आठवीं अनुसूची में किस संविधान संशोधन के तहत नई नई भाषाओं को जोड़ा गया है उन्हें जरूर याद रखिएगा और बाईस भाषाओं को कम से कम याद रखिएगा, क्योंकि इससे हो सकता है कि क्वेश्चंस आगे भी आते रहेंगे, ठीक है।